स्टूडेंट्स, EVS में टॉपिक festivals हम कर रहे हैं और इसमें हमने नेशनल festivals के बारे में जाना। हमने जाना कि हमारे थ्री नेशनल festivals हैं, एक तो Independence Day, Republic Day and two October. तो इनके क्या-क्या इनकी स्पेशलिटी है इन festivals की, ये भी हमने जाना। आज हम जानेंगे रिलीजियस festivals के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं रिलीजियस festivals होते क्या हैं। People of different religions celebrate their own festivals, यानी कि हमारे देश में बहुत सारे रिलीजन्स के लोग रहते हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। इनके अपने अपने कस्टम के अकॉर्डिंग festivals होते हैं और वो फेस्टिवल वो सेलिब्रेट करते हैं। Such festival are called religious festivals. इन्हीं festivals को हम, अ, बोलते हैं रिलीजियस फेस्टिवल। जैसे कि बैसाखी, बैसाखी सिख का, सिख कम्युनिटी का बहुत भी बड़ा और फेमस फेस्टिवल है, तो इस फेस्टिवल को सिख लोग सेलिब्रेट करते हैं। आज हम कुछ जानेंगे, अ, रिलीजियस फेस्टिवल के बारे में। आज हम टू रिलीजियस फेस्टिवल के बारे में जानेंगे। First is Diwali. Diwali is the major festival of Hindus. तो जो दिवाली है वो बहुत बड़ा त्यौहार होता है हिंदुओं का। It is also called festival of lights. इसको हम क्या बोलते हैं? Festival of light. Okay, आपको याद रखना है कि फेस्टिवल ऑफ लाइट्स हमें किस फेस्टिवल को बोलते हैं? दिवाली को। This festival is celebrated to mark the returning of Lord Rama to Ayodhya after 14 years of exile. यानी कि ये फेस्टिवल हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं, आप सबको ज़रूर ये स्टोरी पता होगी। जो राम जी थे वो 14 साल के 14 ईयर के वनवास के बाद, यानी कि वन में रहने के बाद, वन में जंगल में रहने के बाद वो अपने घर अयोध्या वापस आए थे। तो इससे जो अयोध्या के लोग थे, जो जितने भी सब लोग थे, वो सब बहुत खुश हुए थे, क्योंकि राम जी जो थे बहुत अच्छे इंसान थे और एक बहुत अच्छे राजा भी बने वो, तो वो बहुत अच्छे थे और उनके वापस आने पे सब लोग बहुत खुश हुए। तो उन्होंने, आ, उन्होंने क्या किया, सेलिब्रेट किया उस दिन को जिस दिन राम जी अपने घर वापस आए थे। और इस दिन दिए क्यों जलाए जाते हैं आपको पता है? क्योंकि इस दिन अमावस की रात थी। जिस दिन वो आए थे ना, उस दिन अमावस की रात थी और बहुत अंधेरा था। अमावस की रात को चांद नहीं निकलता ना, तो उस दिन बहुत अंधेरा था। तो उन्होंने बोला कि हम तो सेलिब्रेट कर रहे हैं और अंधेरे में थोड़ी ना सेलिब्रेट करेंगे। तो उस वक्त बल्ब, ट्यूबलाइट ये सब तो होता नहीं था। तो उन्हें रोशनी करने के लिए, बहुत सारी रोशनी करने के लिए उन्होंने बहुत सारे दिए जलाए थे। तो इसलिए हम इसको दियों का त्यौहार भी कहते हैं। फेस्टिवल फेस्टिवल ऑफ लाइट्स हम इसीलिए ही बोलते हैं इसको। ओके, नेक्स्ट है Dussehra. Dussehra a festival marks the victory of good over evil. अब दशहरा क्यों सेलिब्रेट करते हैं, इसका क्या साइन होता है दशहरा का? बेसिकली बेटा ये जीत होती है अच्छाई की, अच्छाई की जीत होती है बुराई पर। Okay, Lord Rama killed king Ravana on this day. तो इस दिन क्या जीत हुई थी? इस दिन राम जी ने जो किंग रावण था उसको मारा था, क्योंकि वो अच्छा इंसान नहीं था, वो वैसे बहुत विद्वान था, बहुत इंटेलिजेंट था, लेकिन वो बहुत गलत काम कर रहा था, तो जिसकी वजह से उसको मारना पड़ा था। तो जो राम जी थे उन्होंने उसको मारा था, इसलिए हम कहते हैं कि अच्छाई की जीत हुई बुराई पर। सो, ये टू फेस्टिवल्स है बेटा जिनके बारे में आज हमने जाना है। आप इनको साफ-साफ कॉपी में लिखेंगे और लर्न भी करेंगे। Okay, good luck.